अगर आपके पास poco C55 है या C50 है तो यहाँ पे आप फ़ोटो video को कैसे हाइड कर सकते हैं अपने गैलरी से और कैसे शो कर सकते हैं। तो इसके लिए आप यहाँ पे गैलरी पे जाएंगे और गैलरी आपकी इस टाइप से खुल जाएगी। तो यहाँ पे किसी भी फ़ोटो video हाइड करने के लिए आप यहाँ पे सेलेक्ट कर लेंगे पहले, आ, जैसे कि यहाँ पे मैंने ये सेलेक्ट कर लिया है, ये दो फ़ोटो मेरे को हाइड करनी है। तो यहाँ पे ना आपको ऐड टू एल्बम का ऑप्शन देखने को मिलेगा। आपको यहाँ पे प्राइवेट एल्बम पे क्लिक करना है और ओके कर देना है और यहाँ पे प्राइवेसी पासवर्ड सेट करना है, ठीक है। तो मैं सेट कर दूँगी ये वाला, दोबारा से आपको वही एंटर करना है ये वाला, मतलब ये तो मैंने अपनी तरफ से सेट किया, आप अपनी पसंद का सेट कर लेंगे। नेक्स्ट पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे जो रेडमी अकाउंट होता है, एम आई अकाउंट, वो मैं साइन इन नहीं करूँगी, तो अभी not now पे क्लिक कर दूँगी। तो देख सकते हैं कि ये आपके दो फ़ोटोज़ जो हैं वो प्राइवेट हो चुकी हैं। अब मैं इसकी भी करके दिखा देती हूँ। ये सेलेक्ट कर लिया, इसके बाद add to album, private album, okay. तो ये दोनों हाइड हो गई हैं सारी फ़ोटोज़ मेरी, ठीक है। अब प्राइवेट फ़ोटो को देखने के लिए आपको क्या करना है, चाहे आप फ़ोटो पे रहें या एल्बम पे रहें, कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आपको ऐसे करके डाउन करना है नीचे, ऐसे करके। तो ये फ़ोटोज़ पे तो नहीं आ रहा है, अब एल्बम पे चलते हैं। एल्बम को ऐसे डाउन करेंगे तो देख सकते हैं release to open private folder, अब ये खुल जाएगा। ओके पे क्लिक करेंगे और जो भी आपने अभी पैटर्न लॉक सेट किया था ना वो एंटर करेंगे। तो देख सकते हैं यहाँ पे आपकी चार फ़ोटो हाइड हो रखी हैं। तो ऐसे करके आप देख लेंगे। अब वापस से आपको आपकी गैलरी में डालनी है ये फ़ोटो, तो आप ऐसे करके क्लिक करेंगे और इसके बाद इस टाइप से ऑप्शन आएगा, एरो का ऑप्शन है, एरो पे क्लिक करेंगे और ओके पे क्लिक कर देंगे। सॉरी, ये तो शेयर वाला हो गया। आप थ्री डॉट पे जाएंगे और यहाँ पे आपको ये दो तीन ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। किसका कॉल आ रहा है, देना मेरे को, देना। तो यहाँ पे आपको ये जो एरो है इस पे क्लिक करना है और यहाँ पे ना आपको स्टोरेज जो लोकेशन है वो सिलेक्ट करना है। जैसे कैमरा से हमने लिया था ना और स्क्रीनशॉट से, तो हमें कैमरा में डालना है तो कैमरा सेलेक्ट कर लेंगे।
कर दीजिए बस कर दीजिए।
तो ये आपका प्राइवेट एल्बम से रिमूव होके आपके गैलरी में वापस चला गया है।
मैं करती हूँ बाद में तो बाद में फ़ोन करो।
तो अभी तीन फ़ोटो आपकी पहले और भी हिडन है, तो इसको भी मैं सेलेक्ट करके ना एक बार कर लेती हूँ।
ब्लॉक मार दो।
तो यहाँ पे रिमूव फ्रॉम प्राइवेट एल्बम, जैसे अगर बड़ा खोला, जैसे वापस से कर लेती हूँ,
मेरा इसलिए है क्योंकि वो काम पहले से दूसरा है।
बड़ी फ़ोटो खोली तो यहाँ पे ऐसा ऑप्शन आएगा।
दो कॉल।
अगर यहाँ पे छोटे में ही हमने सेलेक्ट कर लिया तो रिमूव फ्रॉम प्राइवेट एल्बम पे क्लिक करेंगे, स्टोरेज लोकेशन डिसाइड करके उसमें एंटर कर देंगे।
तीसरा कॉल पिकअप करूँगा। दो लोगों का। घर का।
इसके बाद बैक कर लेंगे और यहाँ देख सकते हैं कि जो हमने फ़ोटो हाइड कर रखी थी वो वापस आ चुकी है, ठीक है। तो इस टाइप से आप हाइड अनहाइड कर सकते हैं किसी भी फ़ोटो वीडियो को। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।